के आगे नेक्स्ट पेज देखिए, पेज नंबर फोर्टीन पर, चिड़िया बेचारी इतना दाना कहाँ पाएगी कि सारे बच्चों का पेट भरे। मतलब चिड़िया बेचारी इतना दाना कहाँ कहाँ पाएगी कि सारे बच्चों का पेट भरे। गरीब बच्चे भूख के मारे चूँ चूँ करके मर जाएँगे। इस मुसीबत का अंदाज़ा करके दोनों घबरा उठे। दोनों ने फैसला किया कि कार्नर्स के पर कार्नर्स पर थोड़ा सा दाना रख दिया जाए। मतलब दोनों ने क्या फैसला किया कि थोड़ा सा दाना उसमें रख दिया जाए। श्यामा खुश होकर बोली, तब तो चिड़ियों को चारे के लिए कहीं उड़कर जाना ही नहीं पड़ेगा। मतलब श्यामा इस बात से बहुत खुश हो गई कि चिड़ियों को दाने के लिए कहीं जाना ही नहीं पड़ेगा। केशव, नहीं, तब क्यों जाएँगे? श्यामा बोली, क्यों भैया, बच्चों को धूप ना लगती होगी। मतलब वो सोच रहे थे कि बच्चों को धूप नहीं लगेगी। केशव का ध्यान इस तकलीफ़ की तरफ़ न गया था। केशव का ध्यान इस तकलीफ़ की तरफ़ गया ही नहीं। बोला, ज़रूर तकलीफ़ हो रही होगी, बेचारे प्यास के मारे तड़पते होंगे, ऊपर छाया भी तो कोई नहीं। आखिर यह फैसला हुआ कि घोंसले के ऊपर कपड़े की छत बना देनी चाहिए। पानी की प्याली और थोड़े से चावल रख देने का प्रस्ताव भी स्वीकृत हो गया। मतलब उन्होंने क्या सोचा कि यहाँ पे हम थोड़ा सा दाना देते हैं, कपड़े की छत बना देते हैं, पानी की प्याली भी रख देते हैं और थोड़ा चावल भी रख देते हैं। दोनों बच्चे बड़े चाव से काम करते। श्यामा की आँख बचाकर मटके से चावल निकाल लाई। श्यामा माँ की आँख बचाकर मटके से चावल निकाल के लेके आई। केशव ने पत्थर की प्याली का तेल चुपके से ज़मीन पर गिरा दिया। केशव ने क्या किया, पत्थर की प्याली का तेल चुपके से ज़मीन पर गिरा दिया और उसे खूब साफ करके उसमें पानी भर दिया। अब चांदनी के लिए कपड़ा कहाँ से लाए? फिर ऊपर बगैर छड़ियों के कपड़ा ठहरेगा कैसे और छड़ियाँ कैसे खड़ी होंगी कैसे? केशव बड़ी देर तक इसी उधेड़बुन में रहा। आखिरकार उसने यह मुश्किल भी हल कर दी। श्यामा से बोला, जाकर कूड़ा फेंकने वाली टोकरी उठा के लाओ। श्यामा से उसने क्या बोला, जहाँ पे कचरा फेंकते हैं वो टोकरी उठा कर ले आओ, अम्मा जी को मत बताना, मत दिखाना। श्यामा बोली, वह तो बीच से फटी हुई है, उससे तो धूप न जाएगी। उसने बोला कि वह तो बीच से फटी हुई है, उससे धूप तो जाएगी नहीं। केशव ने झुंझलाकर कहा, तू टोकरी तो ला। उसने बहुत चिड़चिड़ाकर कहा कि तुम टोकरी तो लेकर आओ, मैं उसका सुराख बंद करने का कोई हिकमत निकालूँगा। मतलब उसने बोला कि उस सुराख को बंद करने की मैं कोई ना कोई तरकीब निकाल दूँगा।